प्रधानमंत्री बनने का मुंगेरी लाल का हसीन सपना देखने वाले, लक्ष्यहीन, परिवारवादी, भ्रष्टाचारी, अहंकारी, कुंठित मन के नेताओं का ये भानुमति का घमंडिया गठबंधन का कुनबा बनने से पहले ही बिखर चुका। डेढ़ दर्जन प्रधानमंत्री बनने के लिए देश में कमजोर सरकार लाना चाहते हैं। ये डेढ़ दर्जन नेता, ये डेढ़ दर्जन नेता एक लंगड़ी सरकार लाना चाहते हैं जिसके सिर पर बैठकर ये भारत की जनता को लूट सके। पर देश की 133 करोड़ जनसंख्या भारत की चमक व धमक पूरे विश्व में बढ़ाने वाले, विकसित भारत का स्वप्न पूरा करने के लिए दिन रात मेहनत की प्रकाष्ठा करने वाले दूरगामी दृढ़ निश्चय के नेता श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में तगड़ी सरकार लाना चाहते हैं। इसलिए इनका मुंगेरी लाल का हसीन सपना अब पूरा नहीं होने वाला। हिंदी, हिंदू, हिंदुस्तान में सनातन का बार बार अपमान करना गठबंधन जो है, घमंडिया गठबंधन के नेताओं का एक फैशन बन गया। कभी उत्तर दक्षिण के नाम पर, कभी पूर्व पश्चिम के नाम पर देश को बांटना, कभी प्रांतवाद के नाम पर, कभी जातिवाद के नाम पर, कभी परिवारवाद के नाम पर, कभी विकास विरोधी सोच पर, ये अब नहीं चलेगा। ये टुकड़ों टुकड़ों में भारत को बांटने का विचार नहीं चलेगा। देश की जनता प्रधानमंत्री मोदी जी के एक भारत श्रेष्ठ भारत की सोच पर चल पड़ी है और देश के जन जन एवं भारत के कण कण में एक भारत श्रेष्ठ भारत सदियों से है, आप उसे मिटा नहीं सकते। और ये घमंडिया गठबंधन का अहंकार और तोड़ने की सोच देश की 133 करोड़ जनता अस्वीकार्य करती है और इसको पीछे फेंक के ही रहेगी। ऐसी सोच वाले लोग आने वाले समय में लोकतांत्रिक तरीकों से जनता इन्हें नकार दे। रेवंत रेड्डी का ये बयान श्रीमती सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी यानी गांधी नेहरू परिवार की देश को बांटने वाली सोच को दर्शाता है।
ये टुकड़े टुकड़े करने की सोच को दर्शाता है। हमेशा ही यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान, उड़ीसा, बंगाल आदि को घृणा की तरह देखा गया है। उनको आगे बढ़ाने के बजाय उन्हें बीमारू राज्य कहकर पीछे छोड़ दिया गया। लेकिन 2014 से भारत के प्रधानमंत्री के रूप में देश के प्रधानमंत्री बनने के बाद श्री नरेंद्र मोदी जी ने अपने जीवन का पल पल इन राज्यों को और पूरे भारत को आगे बढ़ाने में लगाया और आज यही राज्य देश की तरक्की में पूर्व से लेकर पश्चिम तक, उत्तर से लेकर दक्षिण तक सभी कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़े हैं और एक भारत श्रेष्ठ भारत, विश्व की शक्ति भारत बनने जा रहा है। ये बांटने की घटिया सोच वाला रेवंत रेड्डी का बयान श्रीमती सोनिया गांधी और राहुल गांधी के दिमाग में जो गंद चल रहा है उसका एक आईना दिखा रहा है।